So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत हम करेंगे MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS LIMITED के साथ। तो मझगांव की अगर हम बात करें तो स्टॉक में आज भी गिरावट का, यहाँ पर अगर आप देखोगे आज भी गिरावट का सामना हमें करना पड़ा है। स्टॉक में आज मॉर्निंग से ही गिरावट देखने को मिली। ऑल टाइम हाई लगाने के बाद स्टॉक कंटिन्यूअसली गिरते जा रहे हैं। आज की अगर हम बात करें तो मॉर्निंग से लेके अगर हम बात करें स्टॉक में दस बजकर पैंतालीस मिनट तक शेयर दो सौ पैंतालीस रुपये के राउंड राउंड जो है गिर गया। फिर उसके बाद थोड़ी बहुत रिकवरी स्टॉक ने बताई है, बट शेयर में लेवल्स जो थे, कल जो लेवल्स हमने डिस्कस किए थे उसमें भी मैंने एक चीज एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि स्टॉक्स में एक बड़ी गिरावट आ सकती है। यहाँ पर कहीं ना कहीं एक प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल सकती है। एग्जैक्टली वो चीज़ यहाँ पर हमें देखने को भी मिल रही है। शेयर में अभी कहाँ पर ये ट्रेड कर रहा है तो five thousand three hundred and sixty six point ninety five rupees के अराउंड तक स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा है। वन फोर्टी सिक्स के अराउंड तक की गिरावट नज़र अभी आ रही है। बट पिछले पाँच दिनों की अगर हम बात करें तो स्टॉक में ग्रोथ तो नज़र आती है, बट पाँच जुलाई से लेके अगर अब तक की अगर हम बात करें तो स्टॉक फोर ट्वेंटी नाइन रुपीज़ के अराउंड राउंड गिर चुका है। चार सौ उनतीस रुपये के राउंड राउंड गिर चुका है और बड़े स्पाइक हमने देखे थे। चार जुलाई से पाँच जुलाई तक स्टॉक आठ सौ रुपये से ज़्यादा बढ़ गया, बट उसके बाद की जो गिरावट रही वो भी काफ़ी बड़ी रही है। तो यहाँ पर गिरावट के पीछे का, मझगांव में गिरावट के पीछे का तो एक ही बड़ा रीज़न है कि स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग चल रही है। बट बाकी अगर आप देखो तो बजट को लेकर काफ़ी हद तक पॉजिटिव यहाँ पर ये स्टॉक नज़र आ सकता है, क्योंकि कई बड़े ब्रोकरेज फर्म्स की ओर से यही कहा गया है कि बजट के लिए एक बेहतरीन शेयर साबित होने वाला है। तेईस तारीख के राउंड राउंड बजट आने वाला है और यहाँ पर अगर देखें जो बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म्स हैं उनकी ओर से बड़े बड़े टारगेट्स दिए जा रहे हैं। एक चीज़ मैंने कल भी क्लियर की थी, आज भी मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पर अगर देखें तो सोलह परसेंट अपसाइड जाने का पोटेंशियल स्टॉक में नज़र आता है। 16.48% का पोटेंशियल है इस पर्टिकुलर शेयर में कि ऊपर जा सकता है और इसमें जो टारगेट है सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड तक के हमें नज़र आ रहे हैं। तो ए जो बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म्स है वो टोटली पॉजिटिव नज़र आते हैं मझगांव जैसे शेयर्स में। और यहाँ पर अगर देखें ऐसा नहीं है, आनंद जेम्स का भी मानना है कि कंसोलिडेट होने से पहले, कंसोलिडेटिंग पीरियड में जाने से पहले स्टॉक 6700 का लेवल भी इजी टच कर सकता है। तो ऐसे भी नंबर्स जो है यहाँ पर बड़े बड़े फर्म्स की ओर से दिए जा रहे हैं, बड़े बड़े एक्सपर्ट्स की ओर से यहाँ पर दिए जा रहे हैं। तो आप आगे पॉजिटिव रह सकते हो। तो एक बड़ी प्रॉफिट बुकिंग स्टॉक में हो रही है, तो डरने वाली बात यहाँ पर है नहीं।
शेयर में अगर देखें सब प्रॉफिट बुकिंग के बाद अगेन एक बढ़त देखने को मिल सकती है। और गिरावट के बारे में मैंने कल भी चीज़ें क्लियर की थी कि यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स क्रिएट हो रहे हैं जिन वजह से, जिसकी वजह से स्टॉक में जो है यहाँ पर गिरावट का सामना हमें करना पड़ सकता है। बट वही अगर देखिए एक proper falling wedge type pattern भी ये शेयर बना सकता है, इस चीज़ के ऊपर भी आपको ध्यान यहाँ पर देना चाहिए। तो एक चीज़ मैंने पहले ही क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में ये वाली रेंज ब्रेक होना इंपॉर्टेंट है। काफ़ी हद तक अगर आप देखोगे ये रेंज ब्रेक होना इंपॉर्टेंट है और एग्जैक्टली यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो इसी पर्टिकुलर लेवल पर स्टॉक जो है गिरावट बता रहा है। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें पहले इस लेवल से गिरा, फिर अगेन यहाँ से गिरावट रही, फिर अगेन यहाँ से आप देखोगे कल फॉल देखने को मिला और आज भी अगर देखिए इसी लेवल से गिरावट रही। तो मल्टीपल टाइम अगर देखें स्टॉक जो है ऊपर की जो ट्रेड लाइन है, जो ये रेंज मैंने बनाई हुई है, इस पर्टिकुलर रेंज से रेजिस्टेंस से फेस कर रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल आज भी अगर आप देखो गिरावट रही, फिर उसके बाद जो है स्टॉक जो हमें साइडवेज नज़र आता है। बट कल के लिए अगर आप देखोगे तो कल के लिए कुछ पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर आपको फोकस रखना चाहिए, जैसे ये वाला लेवल। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो तो बिल्कुल स्टॉक में कहीं ना कहीं हमें एक सपोर्ट नज़र यहाँ पर आ रहा है। बिल्कुल यहाँ पे अगर आप देखोगे एक सपोर्ट जो है स्टॉक शो यहाँ पर कर रहा है और बिल्कुल आप देखो ऊपर से स्टॉक में रेजिस्टेंस मिले, फिर डाउन साइड क्यों रहा है, तो एक proper falling wedge type pattern जो है स्टॉक बना रहा है। तो यहाँ पर अगर देखें तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ, जैसे यहाँ पर एक रेंज यहाँ पर बनाने की कोशिश है स्टॉक की ओर से की जा रही है, ठीक है। एक रेंज जो है स्टॉक बनाने की कोशिश करेगा यहाँ पर ए वाली, अब एक अपसाइड डाउन मोमेंटम है स्टॉक जो है इस पर्टिकुलर जोन के अंदर ही यहाँ पर अगर आप देखो गिरावट के बाद कंसोलिडेट ही कर रहा है, तो यहाँ पर इस रेंज के ऊपर आप फोकस रखो। तो कल अगर इस रेंज का ब्रेकआउट हमें मिलता है तो स्टॉक में यहाँ से एक अच्छी रैली जो है हमें देखने को मिल सकता है। अभी तो मार्केट क्लोज हो गया, बट कल अगर इस रेंज का ब्रेकआउट अगर हमें मिला तो स्टॉक में एक अच्छी रैली हमें देखने को मिल सकती है और ईजी रिटर्न्स मिल सकते हैं इस proper falling wedge type pattern का। क्योंकि यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो अगर स्टॉक ऊपर की ओर जाता है तो इस लेवल का ब्रेकआउट इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। इस लेवल का जो यहाँ पर ब्रेकआउट है एक इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो यहाँ से अगर ब्रेकआउट मिला तो स्टॉक में यहाँ से एक ग्रोथ जो है हमें देखने को मिलेगी मिलेगी। एक प्रॉपर आप देखोगे तो एक proper falling wedge type pattern यहाँ पर बन रहा है और इस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक में एक नया ही आ सकता है। तो बिल्कुल यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आनी ही थी क्योंकि स्टॉक जो है ऑलरेडी काफ़ी बड़े रैलीज बता चुका था। और साथ ही अगर आप ध्यान से देखो तो स्टॉक में हम एक चीज़ क्लियर भी कह, कह सकते हैं क्या कि स्टॉक में अगर आप देखोगे एक pole and flag type pattern बन रहा है। बिल्कुल यहाँ पर एक पॉल क्रिएट हुआ, फिर यहाँ पर अगर देखिए एक साइडवेज है, यानी एक फ्लैग भी स्टॉक बना रहा है। तो एक pole and flag type pattern जो है स्टॉक में बनते हुए नजर आ रहा है और इससे एक बुलिश पैटर्न भी कहा जाता है, तो इसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए।
अब बात करते हैं Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited की, तो दो हज़ार चार सौ उनसठ रुपये के अराउंड यहाँ पर अगर देखें मार्केट क्लोज होते होते स्टॉक ने दो हज़ार चार सौ इक्यासी रुपये के अराउंड तक की क्लोजिंग दी। मॉर्निंग में स्टॉक डाउन आया, यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हो मॉर्निंग में गिरावट रही थी। फिर उसके बाद स्टॉक में काफ़ी अच्छी बढ़त भी देखने को मिली, काफ़ी अच्छे रिटर्न्स जो है स्टॉक ने दिए। फिर उसके बाद एक बड़े फॉल देखने को यहाँ पर मिला है। ओवरऑल स्टॉक जो है यहाँ पर अगर देखें मॉर्निंग से तो बड़ी गिरावट इसने बताई, डेढ़ सौ रुपये से ज़्यादा गिर गया, बट उसके बाद स्टॉक ने एक रिकवरी भी यहाँ पर बताई हमें, फोर्टी सेवन रुपीज़ के अराउंड रिकवर भी कर गया। पैंसठ रुपये के अराउंड अगर देखिए ओवरऑल आज की गिरावट हमें नजर आती है। और पिछले पाँच दिनों की भी अगर हम बात करें तो स्टॉक में पहले तो अच्छी ग्रोथ रही थी, बट वही अगर देखिए पाँच जुलाई के बाद स्टॉक में तीन सौ तैंतीस रुपये तक की गिरावट हमें देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अगर देखिए म्यूचुअल फंड की ओर से एक सेलिंग भी हुई है इन अ पर्टिकुलर शेयर में। H D F C mutual fund cut cut stake in Garden Reach Ship Builders in June quarter. तो जून क्वार्टर में अगर देखें एच डी एफ सी की ओर से अगर देखें H D F C mutual fund की ओर से अपना स्टेक बेचा गया। H D F C Balance Advantage Fund cut its stake in the government owned company during the April and June period. As per B S E data, is currently hold around 22.62 lakh shares, 1.97%। तो अभी की अगर हम बात करें तो 22.62% का स्टेक, सॉरी लाख शेयर्स जो है यहाँ पर ये होल्ड कर रहा है, 1.97% का स्टेक ये होल्ड कर रहा है। This is the fall from a जो है ये बिल्कुल कट होके मैं आपको नंबर्स बता रहा हूँ, पहले 56.22% था। uh, बात करें अगर मार्च के अराउंड तक की तो यहाँ पर अगर देखिए बिल्कुल सेलिंग हुई है। एच डी एफ सी की ओर से भी यहाँ पर अगर देखा जाए अपना स्टेक कट किया गया है, तो ये भी एक बड़ा रीज़न है गिरावट के पीछे का GARDEN REACH में। तो बिल्कुल GARDEN REACH में भी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर हो रही है। और यहाँ पर हम बात कर ले GARDEN REACH की भी, तो स्टॉक में क्या लेवल्स है, किन पॉइंट्स के ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। तो गिरावट के बारे में तो हमने पहले ही एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि स्टॉक में गिरावट आ सकती है, क्योंकि एक राइजिंग वेज टाइप चैनल है, या ब्रेकआउट पे या तो बढ़त देखने को मिलेगी या फिर गिरावट देखने को मिलेगी ब्रेकडाउन पे। तो स्टॉक में अगर देखिए यहाँ से बिल्कुल इसने रेजिस्टेंस फेस किया और यहीं से ही हमें अगर आप देखोगे गिरावट भी नजर आई। यहाँ पर अगर देखिए जिस लेवल के अराउंड हमने कल डिस्कस किया था कि अगर फॉल आता भी है तो किस लेवल तक आएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर अगर देखिए जिस रेंज को हमने पहले डिस्कस किया था उसी रेंज के अराउंड जो है स्टॉक जो है यहाँ पर ट्रेड करता हुआ नजर आ भी रहा है। वही अगर आप देखो तो कल के लिए पॉजिटिव रह सकते हो, क्योंकि एक ब्रेकआउट कहीं ना कहीं स्टॉक जो है जाते जाते दे यहाँ पर दे गया है। यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं एक बढ़त हमें देखने को मिल सकती है कल के दिन, तो इस पॉइंट के ऊपर भी ध्यान रख सकते हो आप। बिल्कुल यहाँ पर भी स्टॉक में अगर आप देखो प्रॉफिट बुकिंग हुई है और ये लेवल्स के बारे में मैंने पहले ही डिस्कशन किया हुआ था। स्टॉक में अगर देखें मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस मिला था तो यहाँ तक ये स्टॉक आना ही आना था। बिल्कुल वहीं पे अगर आप देखो स्टॉक ने सस्टेन भी किया, पहले भी सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना, फिर फॉल देखने को मिला, फिर गिरावट, फिर यहाँ पर सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना है, बट कहीं ना कहीं यहाँ से एक बुलिश मोमेंटम स्टॉक में आ सकता है। अब बात करते हैं एक स्प्लिट शेयर की जिसका नाम है N H C food limited. Sixty two rupees का स्टॉक है।
दो रुपये पैंसठ पैसे तक अगर आप देखो आज बढ़त रही कंपनी की ओर से स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया गया है। कंपनी की ओर से स्प्लिट कितना दिया जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो टेन एस टू वन का स्प्लिट है। आ, एक शेयर जो दस शेयर में टूट जाएगा और सौ शेयर्स जो है हज़ार शेयर्स में यहाँ पर टूटने वाले हैं। तो बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो। बाईस जुलाई 2024 से पहले बाय करोगे इसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। तो एक आ, बिल्कुल आप इसमें भी बाइंग की ओर जा सकते हो। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हमने डिस्कस कर ली इस वीडियो में इन शेयर्स को लेकर। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन।